दोस्तों, हम लोग उस दौर के लोग हैं जहां स्कूलों में बैठने के लिए ना किसी प्रकार का बेंच हुआ करता था और ना ही कोई पक्के फर्श। यहाँ तक कि हम लोग अपने घर से ही बैठने के लिए एक बोरा लेकर जाया करते थे। हम लोग वो दौर के लोग हैं दोस्तों जहाँ शादी ब्याह के मौके पर सैकड़ों तरह की मिठाइयाँ नहीं बल्कि यही सब मिठाइयाँ बना करती थी, जैसे लड्डू, झरुआ और बूंदिया। हम लोग उस दौर के लोग हैं जहां टीवी पे एंकर लोग चिल्ला चिल्ला कर नहीं बल्कि शांत और मीठी मीठी आवाज़ों में समाचार सुनाया करते थे। हम लोग उस दौर के लोग हैं जहां साइकिल के आगे और पीछे दोनों जगह कैरियर लगी होती थी और बीच में बैठने के लिए एक छोटी सी सीट। हम लोग उस दौर के लोग हैं जहां पानी ठंडा करने के लिए कोई फ्रिज व्रिज नहीं बल्कि ऐसे जुगाड़ करके और घड़े में ठंडे पानी करके पिया करते थे। हम लोग उस दौर के लोग हैं दोस्तों जहां मेले से लौटते समय हाथों में एक गुब्बारा या एक मिट्टी का खिलौना नहीं तो एक बांसुरी ज़रूर हुआ करता था। हम लोग उस दौर के लोग हैं दोस्तों जहां कुछ इस तरह के इमोजी की क्रीम वाली बिस्कुट मिलती थी। हम लोग उस दौर के लोग हैं दोस्तों जहां लोग अपने घर के सभी बर्तनों में कुछ इस तरह से नाम लिख दिया करते थे। हम लोग उस दौर के लोग हैं जहां कोई कोल्ड ड्रिंक नहीं बल्कि ऐसी गोटी सोडा, रसना और नींबू पानी पीकर चिल किया करते थे। हम लोग उस दौर के लोग हैं जहां आधी रातों तक घरों के बाहर घंटों दोस्तों के साथ बैठा करते तो कभी खेला करते थे तो कभी उड़ते हुए जुगनुओं को हाथों में जमा किया करते। हम लोग उस दौर के लोग हैं जहां कपड़े फ्लिपकार्ट और अमेजन से नहीं बल्कि गांव के दर्जी अंकल से सिलाकर पहना करते थे। हम लोग उस दौर के लोग हैं दोस्तों जहां सेल्फी शब्द का नाम तक नहीं जानते थे। बस कोई शादी ब्याह या कोई पर्व त्यौहार के मौके पर ऐसी कैमरा से फ़ोटो खिंचवा लिया करते थे। हम लोग उस दौर के लोग हैं जहां 1 रुपये में 4 या 6 गोलगप्पे मिल जाया करता था और छोले के साथ 2 समोसे मात्र 3 रुपये में आ जाते थे। दोस्तों, हम लोग उस दौर के लोग हैं जहां रातों में बाहर निकलने के लिए कोई मोबाइल फ़ोन नहीं बल्कि हाथों में लालटेन लेके निकला करते थे। हम लोग उस दौर के लोग हैं दोस्तों जहां सब्जियां खरीद कर नहीं बल्कि छप्पर पे चढ़ाकर या उगाकर खाया करते थे। हम लोग उस दौर के लोग हैं जहां एक ही ड्रेस में स्कूल, नानी घर, यहां तक कि बारात में पहन के चले जाया करते थे।
हम लोग उस दौर के लोग हैं जहां नहाने के लिए कोई स्विमिंग पूल या वाटर पार्क नहीं हुआ करता था, बल्कि कुआं, नदी, डीजल पंप, तालाब या पोखर में नहाया करते थे। हम लोग उस दौर के लोग हैं जहां 50 पैसे में ऐसी मधु सुपारी लेकर घंटों चबाया करते थे। हम लोग उस दौर के लोग हैं जहां कुल्फ़ी हो या बर्फ़, उसे पैसे देकर नहीं बल्कि घरों से अनाज देकर बदले में खाया करते थे। हम लोग उस दौर के लोग हैं दोस्तों जहां एसी और कूलर की ठंडी हवा में नहीं बल्कि पेड़ों की ठंडी छाया में सोकर बिताया करते थे। हम लोग उस दौर के लोग हैं दोस्तों जहां खाना गैसों और इलेक्ट्रिक चूल्हा पे नहीं बल्कि लकड़ियां और उपले की सहायता से बनाई जाती थी। हम लोग उस दौर के लोग हैं जहां छोटी मोटी गलतियां करने पर पापा कूट दिया करते थे। हम लोग उस दौर के लोग हैं जहां शादी या ब्याह के मौके पर खड़ा होकर नहीं बल्कि ज़मीन पर बैठकर आराम से पत्तल में खाया करते थे। हम लोग उस दौर के लोग हैं जहां एक माचिस 50 पैसे और पूरा पैकेट 5 रुपये में मिल जाया करती थी। हम लोग उस दौर के लोग हैं जहां की लड़कियां कुछ इस तरह के पर्दे और डिज़ाइन बनाया करती थी। हम लोग वो आखिरी दौर के लोग हैं जो बल्ब के खाली पैकेट को हाथों में ऐसे पहनकर घूमा करते थे। हम लोग वो दौर के लोग हैं जहां बच्चों को पास हाथों में हमेशा टायर, सिक्की या ऐसी बनी हुई गाड़ियां हुआ करता था। हम लोग वो दौर के लोग हैं दोस्तों जहां गांवों में एक झोपड़ी जैसी छोटी सी होटल ज़रूर हुआ करता था, जहां चाय पीने के लिए हमेशा बुजुर्ग लोग बैठा करते थे। हम लोग वो दौर के लोग हैं दोस्तों जहां गाने सुनने के लिए हाथों में मोबाइल नहीं बल्कि सभी के पास रेडियो हुआ करता था। हम लोग वो आखिरी दौर के लोग हैं जो नंबरिंग करके क्रिकेट खेला करते थे, क्योंकि उस दौर में आज की तरह उतनी जनसंख्या नहीं थी। आज तो एक ही फील्ड पर 3 से 4 टीमें खेलती है। हम लोग वो दौर के लोग हैं दोस्तों जहां कोई पर्व या त्यौहार के मौके पर मिठाइयाँ बनाने के लिए रिफाइंड तेल नहीं बल्कि डालडा का प्रयोग किया जाता था। हम लोग वो आखिरी दौर के लोग हैं जो किराए पर टीवी और डीवीडी लाकर रात भर फिल्में देखा करते थे। हम लोग वो दौर के लोग हैं जहां बाज़ारों में कुछ इस तरह के कलमें मिला करती थी। हम लोग उस दौर के लोग हैं जहां पानी नल या आरओ से नहीं बल्कि कुआं से निकाल कर पिया करते थे। हम लोग उस दौर के लोग हैं जहां बाराती जाने के लिए बोलेरो, स्कॉर्पियो जैसी महंगी गाड़ी का प्रयोग नहीं किया करते थे, बल्कि उस समय तो हम लोग ट्रैक्टर या पैदल ही जाना पड़ता था। हम लोग वो आखिरी दौर के लोग हैं दोस्तों जो कुछ इस तरह के गेमों से खेला करते थे।
हम लोग उस दौर के लोग हैं जहां खाली समय में मोबाइल नहीं बल्कि तरह तरह के मिट्टी के खिलौने बनाकर खेला करते थे। हम लोग उस दौर के लोग हैं जहां हाथों में आज के बच्चों की तरह स्मार्ट वॉच नहीं बल्कि कुछ इस तरह के घड़ी पहना करते थे। हम लोग उस दौर के लोग हैं जहां दूध फ्रिजों में नहीं बल्कि रस्सी से बने ऐसे सिक्के और अंगीठी पे रखे जाते थे। हम लोग उस दौर के लोग हैं दोस्तों जहां कुर्सियों का डिज़ाइन कुछ इस तरह के होते थे। हम लोग उस दौर के लोग हैं दोस्तों जहां नेम बैनर कंप्यूटर से नहीं बल्कि हाथों से सभी जगह लिखे हुए होते थे। हम लोग वो दौर के लोग हैं दोस्तों जहां गांव में सभी का घर पक्के नहीं बल्कि ऐसी मिट्टी और छत पर ऐसी खपड़े हुआ करता था। हम लोग उस दौर के लोग हैं जहां बाल कटवाने के लिए कोई सैलून नहीं जाया करते थे बल्कि कहीं पेड़ों के नीचे या कहीं भी बाल कटा लिया करते थे। हम लोग वो आखिरी दौर के लोग हैं जो दुल्हन को ऐसे डोली कहार से विदाई होते हुए देखा है। हम लोग वो दौर के लोग हैं दोस्तों जहां bachpan में कुछ इस तरह की किताबें पढ़ा करते थे। हम लोग उस दौर के लोग हैं दोस्तों जहां कुछ इस तरह के मॉडल की बाइकें आती थी। हम लोग उस दौर के लोग हैं दोस्तों जहां कुछ इस तरह के पीतल, कांसे और लकड़ी, मिट्टी के बर्तन हुआ करता था। हम लोग उस दौर के लोग हैं दोस्तों जहां 1 रुपये के सिक्के डालकर 1 मिनट तक बातें किया करते थे। हम लोग वो आखिरी दौर के लोग हैं जो मात्र 50 पैसों में ऐसी पंख वाली हेलीकॉप्टर लाके उड़ाया करते थे। हम लोग वो आखिरी दौर के लोग हैं दोस्तों जो स्कूल न जाने पर बच्चों को टीम द्वारा ऐसे टंगा कर स्कूल जाया करते थे। हम लोग वो आखिरी दौर के लोग हैं दोस्तों जो हाथों में पेड़ के पत्तों को मेहंदी तोड़कर ऐसे तिनके से लगाया करते थे। हम लोग वो आखिरी दौर के लोग हैं जो रातों में ऐसे लैंप से पढ़ाई किया करते थे। हम लोग वो आखिरी दौर के लोग हैं जो टूटे हुए चूड़ियों को दिए पे गर्म करके ऐसे जंजीर बनाया करते थे। हम लोग वो आखिरी दौर के लोग हैं जो गेंद खरीदने के लिए पैसे ना होने पर कुछ इस तरह से कपड़े से गेंद बनाकर खेला करते थे। हम लोग वो आखिरी दौर के लोग हैं जो चूल्हों में कच्चे आलू को पकाकर खूब खाया करते थे। हम लोग वो आखिरी दौर के लोग हैं जो चप्पल टूट जाने पर भी उसे किसी तरह जोड़ जाड़ के पहना करते थे। हम लोग वो आखिरी दौर के लोग हैं जो कैरम लकड़ियों से बने गोटियों की सहायता से खेला करते थे।
ज़रूर कर देना और लाइक कर देना, ठीक।